जय हिंद दोस्तों, भाई आपको बता दूँ, आर्मी अग्निवीर की भर्ती में ना बड़ा बदलाव किया गया। अब इस बदलाव के पीछे क्या कारण है और आपके लिए ना अच्छी खबर भी है। ये बदलाव ना आपके लिए बहुत ही अच्छे दिन लेके आएगा, क्योंकि जो हमारी नेक्स्ट भर्ती होगी ना अभी इसी आधार पर देखते हुए होगी। अब वो कब होगी वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और आपके लिए अच्छी खबर ये है कि देखो यार, जो भर्ती हमारी फरवरी में होने वाली थी 2024 में, चलो वो एक महीने अब पहले होगी, यानी कि फरवरी में ना होते हुए जनवरी में होगी। अब कुछ भर्ती ऐसी है जो जनवरी में होनी थी, वो भर्ती अब दिसंबर में होगी, यानी कि एक महीने पहले हो रही है। तो यार ये तो अच्छी खबर है। दूसरी अच्छी खबर ये कि भाई अब इसी को देखते हुए ना आपकी अब नेक्स्ट भर्ती का नोटिफिकेशन बहुत जल्दी निकाल देंगे, या उन्होंने सेट किया है कि 2024 में हमारी जो नेक्स्ट भर्ती निकलेगी ना, एक प्रकार से हम सेट जारी कर रहे हैं, एक शेड्यूल जारी कर रहे हैं, उसके आधार पर होगी। तो अभी मैं आपको पूरी जानकारी बताने वाला हूं और ये जानकारी भाई मैं आपको देखो 100% रियल तो नहीं कह सकता, हाँ एक अनुमान है कि क्योंकि भाई ये बदलाव कर रहे हैं, हो सकता है कि इसके पीछे का जो मेन मकसद हो, कारण वो यही हो। वीडियो में लाइक कर दो, जितने भाई चैनल के साथ जुड़े हैं तो यार सब्सक्राइब दिख रहा होगा आपको, इसे प्रेस करके साथ में बेल की घंटी कॉल पर सेट कर लेना। अभी देखो मैं आपको बताऊं, देखो एक तो मैंने आपको भाई Good News दे दी है कि जो भर्ती फरवरी में होने वाली थी वो जनवरी में हो रही है, कुछ यारों की भर्ती जनवरी में होने वाली थी वो दिसंबर में हो रही है। अब इसके पीछे का कारण भाई ये है, देखो जब हमारे 2024 की जो भर्ती का शेड्यूल निकलेगा वो भाई जैसे हमारी अभी 2023 में निकला था ना कि भाई पहले शॉर्ट लिस्ट यानी कि एक शॉर्ट नोटिफिकेशन निकाल दिया था कि आपको बहुत जल्दी नोटिफिकेशन इस डेट को मिल जाएगा। जैसे अभी मैं आपको ये वाला दिखा दूं, ये सबसे पहले निकला था और इसी के अकॉर्डिंग दोस्तों हमारी भर्ती हो रही है, यानी कि फर्स्ट बैच की फिर सेकंड बैच की। तो ऐसे भाई 2024 में हो सकता है। अभी मैंने आपको इससे पहले यानी कि लगभग दो हफ्ते हो चुके हैं, एक डेढ़ एक हफ्ते, उसमें मैंने आपको बताया था कि हमारी जो 2024 की जो नेक्स्ट भर्ती निकलेगी या 23 में निकल जाए अक्टूबर के महीने में या 24 में निकलेंगे, दो डेट बताए थे, दो अनुमान बताए थे। तो भाई अब इसे देखते हुए यही लग रहा है कि जैसे सेम प्रोसेस हमारा 2023 में हुआ था कि पहले भाई आप रजिस्ट्रेशन करो, रजिस्ट्रेशन के बाद आपको एडमिट कार्ड की डेट मिलेगी, ऑनलाइन एग्जाम होगा, फिर ऑनलाइन एग्जाम में जितने बच्चे पास होंगे फिर वो दो भागों में बांटे जाएंगे, फेज वन और फेज टू, यानी कि बैच वन बैच टू। तो सेम प्रोसेस भाई हमारा यही होने वाला 2024 में भी, यानी कि पहले आप रजिस्ट्रेशन करोगे, रजिस्ट्रेशन के बाद आप एडमिट कार्ड निकालोगे, फिर अपना ऑनलाइन एग्जाम के लिए जाओगे और जितने बच्चे पास होंगे एक शॉर्ट लिस्ट के आधार पर तो उनको भाई डिवाइड किया जाएगा। आधे बच्चों की रनिंग होगी यानी कि जून से सितंबर तक और फिर एक नवंबर से यानी कि नवंबर से फरवरी या जनवरी तक। तो ये एक भाई इनका प्रोसेस है। हो सकता है कि फरवरी से पहले ये भर्ती सभी कंप्लीट करा लें सेकंड बैच की भी, क्योंकि इसे देखते हुए भाई यही अनुमान लग रहा है कि फिर आपका नोटिफिकेशन निकाल देंगे और फिर दो 2024 में आपकी भर्ती आ जाएंगे, क्योंकि यही एक साफ साफ रीजन दिख रहा है, क्योंकि इन्हें 2024 की भर्ती देनी है, इसी के अकॉर्डिंग भाई ये प्रोसेस चलेगा। तो ये एक प्रोसेस रहेगा। बाकी बहुत भाइयों के लिए ये Good News भी हो सकती है और अनुमान ये भी है कि भाई जिन बच्चों की जैसे 50 परसेंट बच्चों की भर्ती कंप्लीट नवंबर तक हो जाएगी, हो सकता है कि आपको आ, वो दे दें कि भाई आप अपने रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं आपके एआरओ के साथ। पर भाई यहाँ पर एक बात ये भी आ रही है कि यार जब 50 परसेंट बच्चों के रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे, यानी कि हाँ आपकी भर्ती आ जाएगी, पहले रजिस्ट्रेशन करो फिर ऑनलाइन एग्जाम करो, तो बात फिर यहाँ पर भाई ऑनलाइन एग्जाम पर फंसती है, क्योंकि इनको ऑनलाइन एग्जाम एक साथ कराना है तो ये 50 परसेंट ए आर ओ का ऑनलाइन एग्जाम नहीं करा सकते हैं। तो इसे देखते हुए ये हो सकता है कि उनका आप सिर्फ रजिस्ट्रेशन कर लें, एग्जाम जैसे सेकंड बैच की भर्ती कंप्लीट होगी उन वो बच्चे भी अपना रजिस्ट्रेशन कर लेंगे और उसके आधार पर टोटल दोनों बच्चों को मिलाकर उनके ऑनलाइन एग्जाम करा देंगे। तो बात बस यही है भाई, घुमा फिरा के इन्हें आपकी भर्ती है वो 24 में ही करानी है और 24 से ही आपकी भर्ती आएगी, यानी कि फरवरी से आप रजिस्ट्रेशन, फिर एडमिट कार्ड, फिर ऑनलाइन एग्जाम, फिर फिजिकल, जैसे अब चल रहा है ऐसे भाई चलता रहेगा, ठीक है। और बाकी जिन बच्चों की भर्ती यार फरवरी में थी वो जनवरी में होने वाली है और जनवरी में जो भर्ती थी वो अब दिसंबर में हो चुकी है, यानी कि यार काफ़ी जो लेट प्रोसेस था उसे अब ये भाई बहुत जल्दी खींच रहे हैं कि यार लेट प्रोसेस हो रहा है, इसे जल्दी कंप्लीट करो, पीछे से आदेश होगा। तो भाई ये अच्छी खबर है। बाकी जो भी कोई और अपडेट आएगा वो मैं आपको दूंगा। और देखो अभी जो ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर वो नोटिफिकेशन भी आप देख सकते हैं। अगर आपको वो नोटिफिकेशन चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, UHQ relation army के नाम से हमारा टेलीग्राम है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, लिंक पर क्लिक करें और ज्वाइन कर लें चैनल को। अगर आपका चैनल ज्वाइन नहीं हो रहा हो तो टेलीग्राम पर सर्च करें UHQ relation army, simple channel आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो फिर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जय।